नमस्कान न्यूज एटीन कहता है वोजर का कारवा पहुँच चुका है मतबदेश के सागर में सागर में मौझूद है डॉक्टर हरी सिंग गोर विश्विध ध्याल है जहां से कई जानी मानी हस्या आदेश भर में अपना नाम कमा रही है और देश का नाम भी रोशन कर रही है आईए आपको लिए चलते हैं यहां के मतदादाओं के पास जनप्रति लोगसबा चुनाव का बिगुल बच चुका है चुनाव जब आते हैं तो जनता ही जनार्दन होती है और यही लोगतन का सबसे बड़ा नियम है आईए जनता के पास आपको लिए चलते हैं कि मौझूद सरकार के कारकाल से जतना जनता कितनी खुश है कितनी संतोष्ट है क् कुछ देखना चाहते हैं ऐसा दस साल लगातार मोधी सरकार रही है और तमाम सारे वादे दावे किये आपने भी सुने होंगे जो नेताओं ने बाचीत की कितने संतोष्ट है सरकार के काम कास से आपको लोगों को कुछ सुविधाय मिली नहीं मिली नबब परसंट खो सुमे तो अच्छा अचछा साशन चल रहा है जाजा अच्छा सासन से चल रहे हैं कैसे चल रही है रोजी रोटी वागेरा बढ़ियां चल रही है यहां पर पढ़ाई लिखाई की कैसी वहसता है और स्वास के और रोजगार की बात करें तो कैसे इंट्सामात हैं जो जनता है वोटास हैं उनके पास आपको लिए चलते हैं यहां पर चाई की चुस्क्या भी चल रही है इसके लिए रोजगार और स्वास की लिए देखें़ाई तो यहां पे लमंबे समय से हैं सागर में कितनी परीवरतन हुआ चीजेयों में कितने बदला हुआ है लोड़ा बहुत परीवरतन हुआ हुआ साथ बिकास हुआ इस भगाया है तो देश का राष्ट गुरू बनने वाल है राम बंदिर वगेरा बना दिया सरकार ने यह से अच्छो अरका हो सकता पर फिरूशन जड़वादा तो यह जो राम बंदिर का मुद्धा है और तमाम सारे मुद्धे हैं यह लोकसवा चुनाओं में आपको लगता है कि यह काम कर हिए अच्छनाओं यह जब चुनाओं होते तो च्छेत्री मुद्धों पर जयादा जोड़ दिया जाना चाहिए या फरज़र रास्टि मुद्धय है जैसे लिए को लेके बात होती है इंतिलाग को लेके बात होती है राम judi को लेके बात होती है लेकिन छेत्री इस्तर पर भी बहुत सारे मुद्दे रहते हैं तो करना भी चाहिए तो इसमें जो राष्टी मुद्द होंगे उनको ज्यादा प्राइटी दिया जाहिए जो जो मुद्दे राज्य सरकार से जुड़े हुए वो विधान सवा के चुनाओ के समय द्यान लखने चाहिए और जो लोकल मुद्दे रहते हैं चाहिए जो रेलवे का विशय होता है रेलवे का विशय तो केंदर सरकार का होता है हम लोग जब यहां जंता के बीच गये तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि सागर में रेल कनेक्टिविटी उतनी अच्छी न एक चीज बहुत महतूर है, महंगाई का इशू, ये भी कहीं न कहीं केंद्र सरकार से ही संबंद है, तो जितनी महंगाई बढ़ रही है, क्या उतने रोजगार के साधन बढ़ रही है, क्या उतनी आय बढ़ रही है, या फिर महंगाई अब जाधा हो चुकिये, उसको कम करना चाहिए भले ही आने वाले समभे में कोई भी जीते या कोई भी सरकार आए नाहीं टक मेहनगार की बात हैं तो हर चीज़ की बढ़ेजेशन बढ़ता जा रही है उसे साफसे नहीं भी बहुत जादा नहीं बढ़ रही है लोगों को मिल रहे तो ये लोगों को मिल रहे हैं सागर नगा नगा। है आपने भी लिया तो इसमें कोई कठना यह आई कोई दिक्कत आई कि आसानी सब होगे नहीं सब अगरते होगे और रोजाना का जो कामकार व्यापार है वो कैसे चल रा है अज़र सब सही चल रहा है जो कस्टमर आपके पास आते होंगे रोज बहुत सारे लोगों से आपकी बादशीत होती होगी तो वो कुछ शिकायते जादा करते हैं या खोश और संतोज जादा नजर आए अब सिकायद तो सब क्लिए बहुआन से भी यह कहने बसे काया है है और अख्या चार रहा है सब कामकार अख्या बगवानी तरफासे और ऐल्थ वगेरा की बात करें तो कैसी वीस्ता है आपके सागर लोगसाबा में अस्पतालों में और जो आन्ने सुवीदाय होती है यहां सर बड़ी आ है सर सबकुछ अच्छा काम चाप रहा है सागर के अवशक्ता मैसूस होती है सर ऐसा है कि सागर में सागर संसधी छेत्र में रोजगार कोई अच्छा सागर वद्धियोग फिलान्ट लगना चाहिए सागर में लोगों को रोजगार के साधन लोकल इससर पर मिलना चाहिए ताकि पलायन रोख सके महंगाई एक समस्य जरूरे ट्रेनों के स्टॉपेज की मांग बैतर रेल कनेक्टिविटी की मांग भी सागर में निकल कर सामने आई है चलिए अब आपको लिए चलते हैं यहां की जन प्रतिनिदियों के पास और उनसे हम सवाल करेंगे कि जनता की यह जो मूलबूत आवशकता हैं उन्हें कब और कैसे पूरा करने वाले हैं सागर लोकसबा सीट मजबदेश और देश की सियासत में अकसर चर्चा में रहती है कई बड़े विकास के कार यहां पर हुए हैं हरी सिंगोर विश्विद्याला यहां पर इस्तापत है जो इस पूरे छेतर की पहचाने कई हस्तियां इस विश्विद्याला से निकली हैं जो देश और प्रदेश में विदेशों में भी अपना और अपने चेतर का नाम रोशन कर रही हैं लेकिन जनता की कई मूलबूत सुवीधा हैं मूलबूत आवशकता हैं और मूलबूत मांगे हैं जिन को लेकर ये पूरा लोगसबा का चुनाओ कहीं न कहीं लड़ा जाएगा इसके लावा राश्च्ट्री मुद्दे भी यहां पर हावी हैं चाहे बासी ए की हो र पाने वाले समय में क्या वज़ान है ये जानने की और समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहले कॉंग्रेस क्योंकि कॉंग्रेस यहां विपक्ष में हैं सर क्या वज़े है कि बीते चुनाओं में लगातार कॉंग्रेस को यहां जनता नकार रही है जनता ने मौका नहीं दिया कहीं न कहीं हम जनता के विश्वास को नहीं जीत पा रहे हैं लेकिन आप सागर में जनता समझ चुकी है कि भाजपा के द्वारा लगातार जिस पेकार से भ्रह्म फेलाया जाता है जिस पेकार से जूटे बादे जूटे घोस्वनाई की जाती हैं वो सब बिरमत करने के एक उन मुझगार के लिए उन्होंने कुछ भी दिया कोई भी आयाम पैदा किए क्यों सागर के युबा बाहर के राज्यों में अपने दूसरे नय सहरों में मध्यू पिदेश के अनय सहरों में पलायं करने के लिए क्यों मचबूर ben यव्यस नहीं सामिल है लेकिन फिर भी सागर इतनी सुभीदाओं से अचूता क्यों क्यों सागर में एक भी फैक्टी नहीं है क्यों इंडस्टीज नहीं है क्यों उसके लिए प्रियास नहीं किये जा रहे जबकि भाजबा के लिए उसागर की जनता ने हमेशा उनके बिजबास जता रहा है उसके बाद भी उनके बिजबास पे खरा नहीं होता रहा है क्यों योबा उनको रोजगार नहीं दे पा रहे हैं जवाब ले लेता हूँ इस बात का कई बार जन्ता ने मोगा दिया एक बार नहीं बार बार यहाँ से जताया लेकिन उसके बात भी कॉंग्रेस भी कह रही है हम जन्ता की बीच थे उन्होंने भी कहा कि यहाँ से पला आया नहीं पड़ी समस्य है जिसका कारण है कि रोजगार तो सरकार कोई भी आ जाए, दोज़गार की एक विवस्ता कर रहे हैं, विवस्ता चल रही है, यह लगाता था 35 वरसों से हम पर विश्वास कर रहे हैं, हम विकास कर रहे हैं, करना कांगरेस है, कांगरेस तो मुक्त हो चुकी है, कांगरेस की प्रत्यास ही नहीं मिल रहे हैं, एक माईना भी नहीं बचा है। जैसे उन्होंने का कि 35 साल से बिधायक है, सांसाद है भाजपा का। जैसे एक रोजगार उनके लिए मिल रहा है। अगर हम योवाओं की करें तो अगर जैसे हम कोलिश की बात करें। तो सागर में केंदी विस्विध्याला के बाद, अगर सागर के लिए सबसे बड़ी सोगात मिली है। इससे एक एक योवा खुस है कि राजिस्तरी विस्विध्याला सागर छेत्र के बासियों के लिए मिला है। तो डाक्टर गोर की सपने को पूरा करने जैसा यह कदम है जिसकी हम भूरी भूरी प्रसंचा करती है। तीस सालों से आपका। लेकिन सागर की जनता के साथ धोका क्यों? सागर के जनता के साथ युवाओं के साथ क्यों दोका होता है? सबसे पहला सवाल मेरा कॉंग्रेस से ही है कि रोजगार की बात तो आप पहले एक जवाब दे दीजे ना फिर सवाल उनका पहला आरोब रोजगार को लेके दा मैं रोजगार का सबस्टी करण इनसे मांगना चाहता हूँ कि कांग्रेस की आखिर रोजगार की परिवासा क्या है क्या सिर्फ सोब प्रतीसन सरकारी नेवेस की कंपनियों में काम करने वाले वक्ती ही रोजगार के पात्र माने कि इनकी पहले रोजगार की परिवासा कया सदा करेंगे ज़ित करना वङत्ति जीत है करनेका व regulatory करेंगा, विब्रकॉर यहाँ पर लोकसभा का सांसाथ चुना गया। मोधी जी ने कहा कि मोधी जी का चहरा है और वेक्ति को चुनके भेज़ें। आज मैं ये बात जानना चाहत ś辉 हूं को कि लोकसभा का चुनाव फिर सर्फ है। पर आप मोदी जीं के नाम पर मांने आओगो, फिर हमारी जंत्ता के साथ में धोका किया जाएगा, मानी सांसद महोदयने इस शेत्र के विकास के लिए क्या किया? क्या सागर में हवाई की उसी विधाय आई क्या हमारे सागर में कहीं और कोई ऐसे कोई माब्दन लिस्था पित हुए हो जो सेंटर से सागर के लिए मिले हो कोई नहीं है आज जो लोग यह दिखा रहे हैं 35 वर्षों से निश्यत तोर पर महापौट से लेके सांचत तक भाषपा का है इन 35 वर्षों में हमारे सागर के विधाय के नाम पर आप एक एलिवेटेट कोरीडोर की घिंती करा रहे हो जो कि विछले एक गिल साल में बना है एक सागर की जंका के साथ उस लाखा बंजारे में लोगों ने देखा नहीं है कि कम मिट्टी निकली है और कप फिक गई और सो करोड से ऊपर की खुदाई का काम भी हो गया यह एक ब्रश्टाचार का एक बड़ा मामला था तो आज रोजगार की यहां ते किसी थी है हमारा विवस्ता आपने करी है तो यही परिवाचा है सर कि आदमी का पेड़ भरना चाहिए उसको परियापत और एक अच्छी जिंदगी लाइफ स्टैल मिले उसके विवस्ता होनी चाहिए आरोप लगाना बड़ा आसान है लेकिन हमारे पक्सी दलों के साथ ही यह भूल जाते है कि इसी सरकार में अभी लगवग 6 मही ने पूर मानि पर्दान मंद्री नरेंद मोदी जी ने बीना के अंदर बीना रेफाइंडी में जो है पेट्रो केमिकल हब की जो 50-50,000 करोड रोपे की पेट्रो केमिकल हब का भूमी पूजन किया उसका काम प्रगती पाए अब ऐसा न का क्या तो क्या है इनके जब जगवजा सी मुक्कमन्ती ती अब लाइट नहीं मिल दी आज पूरा सागर रहे हैं पूरा सागर हर रोट है कि मुद्दा है रोजगार अगर रोजगार का मुद्दा होता तो जनता 35 साल से बाचपाक और अभी प्रदान सबाशनाव में आपन लेकर दूसरी बात आप जो बात कर रहा है रोजगार की तो रोजगार की बात हम क्यों ना करें हम योबा पढ़े लेके योबा आज पलायन कर रहे हैं आपना वो सिक्षा कितनी महंगी हो गई है यह आप खुद देखिए और जब सिक्षा पढ़ लेके योबा पढ़ लेके अगर रहना बेल एटुकेटेट हो जाता तो वो हमाली नहीं करेगा वो मज़ूरी नहीं करेगा उसको नौकरी चाहिए क्यों क्योंकि उसको एक विवस्चेत अपना घर्द चलाना है बच्चों को पालना है बच्चों का भरन पूसंड करना है वो योबा कहा जाएगा आते कंगी के आधार आपकी आपकी जो आपकी स्टेट यूनिवर्सिटी में सागर में लोग पढ़ लेंगे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ लेंगे लेकिन नौकरी करने कहा जाएंगे जबलकूर भोपाल इंदोर ववस्टा यहीं होगी आप यह जो इन्होंने कहा ना कि कॉंगरेस ने दी कॉंगरेस ने बागई में इस देश को बहुत कुष्टी इस देश को गर्त में ले जाने का काम कॉंगरेस ने किया ब्रश्टा चार कॉंगरेस ने दिया बागई में कॉंगरेस की कई उख लग दिया है इस देश के